आज हम लोग पढ़ेंगे अटलांटिक ओशन में जो सीज़ है उसके बारे में, उनका नाम के बारे में, List है उसका जो उसके बारे में, ठीक है। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो अटलांटिक सी में जो सी है उसका नाम है Beaufort Sea, उसका नाम है Beaufort Sea. Beaufort Sea यहाँ पर है, कनाडा के जस्ट ऊपर। ये यूएसए है, यूएसए के ऊपर, ठीक है। उसके बाद आता है आपका Hudson Bay. Hudson Bay Canada में है, Hudson Bay कनाडा में है, कनाडा के ऊपर ग्रीनलैंड, Artic Ocean जो है उसके ऊपर आर्टिक रीजन जो पूरा ग्लेशियर्स है ये सब इसके नीचे, और कनाडा के बीच में Hudson Bay है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका ग्रीनलैंड सी है, ग्रीनलैंड सी यहाँ पर है आपका। ग्रीनलैंड सी ग्रीनलैंड के जस्ट ईस्ट में पड़ता है, ईस्ट साइड में ये है आपका ग्रीनलैंड सी, ठीक है। फिर आपका आता है नॉर्वेजियन सी, ठीक है, नॉर्वे के ऊपर। फिर Artic Ocean में आपका आता है Barents Sea. Barents Sea Scandinavian country जो है, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, इसके ऊपर, ठीक है, रशिया के ऊपर बैरेंट सी आता है। फिर आता है आपका Kara Sea. Kara Sea का भी सेम हाल है, रसिया के ऊपर, ठीक है, Kara Sea आता है। उसके बाद आता है लैपटेव सी। लैपटेव सी भी वही है, Siberia के जस्ट ऊपर में, ठीक है। फिर आता है आपका East siberian Sea, इस ये भी Siberia के जस्ट ऊपर, नाम से ही समझ में आ रहा है, Siberia के ऊपर, Siberia रसिया का पार्ट है, ठीक है, तो East siberian Sea हो गया। फिर आता है आपका Chukchi Sea. Chukchi Sea eastern most eastern most Arctic Ocean में आता है, ये भी आपका ईस्ट साइबेरियन कंट्रीज़ के ऊपर आता है, रसिया के जस्ट ऊपर आता है, ठीक है। तो इतना सारा सी जो है वो Artic Ocean में आपको मिलते हैं देखने को, ठीक है। तो फिर से एक बार रिपीट कर दें कौन कौन सा है। सबसे पहले आपका है Beaufort Sea, उसके बाद है आपका Hudson Bay, फिर है आपका बैफिन बे, फिर है आपका Greenland Sea, Norwegian Sea, Barents Sea, Kara Sea, Laptev Sea, East Siberian Sea और Chukchi Sea, ठीक है। तो आप लोग को किन्हीं पांच सी के बारे में बताना है कमेंट सेक्शन में, जो कि Artic Ocean में मिलते हैं, ठीक है। Thank You.